नमस्कार, मैं नाज़मीन खान और आप देख रहे हैं SPN9NEWS। अभी अभी एक बड़ी खबर ये आ रही है कि जामिया मिल्लिया इस्लामिया में फिर से हिंसा देखने को मिली है। एक युवक हाथ में बंदूक लेकर सरेआम फायरिंग कर रहा है और वो वहां के छात्रों को, जामिया के छात्रों को बोलता हुआ भी नजर आ रहा है कि लो अब आपको आज़ादी मिल जाएगी। आपको बता दें, एक बड़ी घटना है ये कि खुलेआम वहां पर एक शख्स के हाथ में बंदूक है और वो सरेआम बंदूक को हवा में उड़ा रहा है और फायरिंग कर रहा है। आपको ये भी बता दें कि इस फायरिंग में एक छात्र घायल भी हो गया है, उसके हाथ पर गोली भी लग चुकी है जो नज़दीकी अस्पताल में एडमिट है। लेकिन बड़ी खबर ये बनती है कि बीते दिनों ही जामिया मिल्लिया इस्लामिया में हिंसा देखने को मिली थी, जहां पर पुलिस ने बर्बरता दिखाई थी, जहां पर लाइब्रेरी में, अ, पुलिस बिना अनुमति के घुस जाती है और छात्रों पर प्रहार करती है। वहीं उसी यूनिवर्सिटी में फिर से हिंसा देखने को मिलती है, जहां दिन दहाड़े ये युवक हाथ में बंदूक लिए हुए सभी छात्रों को डराता हुआ, धमकाता हुआ नजर आ रहा है और कह रहा है कि लो अब आज़ादी मिल जाएगी। आप ये देख सकते हैं कि यहाँ पर फिर से प्रशासन कहाँ गया, पुलिस कार्रवाई करने क्यों नहीं आई। वहां पर एक छात्र को गोली लग जाती है और गोली के बाद वो एडमिट हो जाता है अस्पताल में, लेकिन अभी तक कोई भी पुलिस वहां पर नहीं आई है और ना ही मामले की जांच अभी तक हो पाई है। ये घटना दोपहर की है, एक डेढ़ बजे की बताई जा रही है और इतना टाइम अभी तक हो गया है, लेकिन अभी तक इस पर कोई भी कार्रवाई ना हुई है, ना अभी वहां पर कोई सुरक्षा कर्मी मौजूद थे, क्योंकि कुछ ही दिन पहले ही वहां पर हिंसा हुई थी और shaheen bagh में भी जो उनके नजदीक ही, ही है वहां पर धरने पर महिलाएं बैठी हुई हैं। तो पुलिस प्रशासन की जिम्मेदारी वहां के चारों आसपास रहने की जरूरत है, लेकिन वहां पर कोई मौजूद नहीं होता है और दिन दहाड़े एक युवक जिसकी पहचान नहीं हो पाई है वो बंदूक चलाता हुआ दिखाई देता है। यानी कि वो इस नागरिकता संशोधन कानून से इतना दुखी हो गया है, वो उसके समर्थन में है, विरोध में है, ये पता नहीं चल पाया। बस वो उन जामिया के छात्रों को ये कहता हुआ नजर आ रहा है कि अब आपको आज़ादी मिल जाएगी और आज़ादी मिल गई है। ऐसे में इस घटना को अंजाम देना और ऐसी घटना सामने जब आती है तो बेहद ही शर्मनाक होती है। कई सवाल सरकार पर खड़े होते हैं और कई सवाल पुलिस प्रशासन पर भी खड़े होते हैं कि कहाँ है पुलिस, क्यों अपनी जिम्मेदारी निभाती हुई वो नजर नहीं आ रही है। यहाँ पर एक युवक आता है, गोली चलाता है, लेकिन कोई कार्रवाई नहीं होती। shaheen bagh में एक महीने से ऊपर महिलाएं धरने पर बैठी हैं, उनकी कोई सुनता नहीं है, कोई सुनवाई नहीं होती, उनसे मुलाकात करने कोई नहीं आता है। ये बड़ी-बड़ी घटना जामिया, shaheen bagh, इन तमाम आसपास के इलाकों में देखने को मिल रही है और सबसे ज़्यादा यूनिवर्सिटी में देखने को मिल रही है। बीते दिनों जवाहरलाल नेहरू यूनिवर्सिटी में कुछ नकाबपोश घुस गए थे, उसमें भी कोई पुलिस प्रशासन आ, काम करता हुआ नजर नहीं आया। अब ऐसे में ही पहले पुलिस ने बर्बरता दिखाई, अब एक युवक जामिया के बाहर घूमता हुआ नजर आ रहा था, खुली सड़क पर हाथ में बंदूक थी उसके, लेकिन वहां भी पुलिस फेल होती हुई दिखाई दे रही है। जब उनको काम करना चाहिए तब वो वहां पर मौजूद नहीं होती है, जब नहीं करना चाहिए वहां पर वो बिना अनुमति के घुस जाती है और छात्रों के साथ मारपीट करती है। इतना लंबे समा, समय हो चुका है इस एक्ट को लेकर और इस विरोध प्रदर्शन को लेकर तमाम लोग विरोध कर रहे हैं, इसमें छात्र सबसे आगे आके भागीदारी दे रहे हैं, लेकिन यहाँ पर अभी भी कोई बड़ा कदम उठाती हुई मोदी सरकार नजर नहीं आ रही है। केंद्र में उनकी सरकार है, सबसे ज्यादा उन्हें ध्यान देना चाहिए, पुलिस प्रशासन उनके हाथों में है, क्या कुछ कानूनी कार्रवाई होनी है, जल्द होनी है, तुरंत होनी है, वो सब उनके हाथों में है, लेकिन सब लापरवाही दिखाते हुए यहाँ पर नजर आ रहे हैं। अभी जो युवक के हाथ पे गोली लगी थी वो सिर्फ अभी घायल हुआ है और वो अस्पताल में भर्ती है। खबर डेढ़ बजे की है और कोई जख्मी नहीं हो पाता है, लेकिन ऐसी घटना बेहद ही खतरनाक और डरावनी होती है जब ऐसा मंजर देखने को मिलता है कि किसी का खौफ नहीं, किसी का डर नहीं और सरेआम एक यूनिवर्सिटी के बाहर आपके हाथ में बंदूक है और आप लोगों को डरा रहे हैं, आप लोगों को धमका रहे हैं। आज़ादी के नारे को आप ऐसे जायज़ करते हुए नजर आ रहे हैं, उसको बेकार कर रहे हैं। ये सरासर एक घटना, खतरनाक घटना को अंजाम देती है, जहां पर कई दंगे हो सकते हैं, कई ऐसी चीजें हो सकती हैं, फिर से हिंसा हो सकती है सिर्फ एक वाक्य को लेकर और एक शख्स के जरिए। ये कौन है, कहाँ से आया और कि-, कैसे इसके हाथों में बंदूक लगी और क्या चाहता था वो जामिया में आना, क्यों हिंसा फैलाना चाहता था, क्या मकसद था, ये अभी कुछ साफ नहीं हो पाया है। लेकिन इस घटना ने सबका दिल दहला दिया है और एक तरह से जामिया मिल्लिया इस्लामिया में फिर से हिंसा देखने को मिली है। इस सारे मुद्दे को लेकर आपकी क्या राय है कमेंट बॉक्स में मैं ज़रूर बताएं और देखते रहें SPN9 news.